नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों को इस वीडियो में आस्तीन की कटिंग कैसे करते हैं वो बताएंगे। एक अस्तर वाले ब्लाउज का आस्तीन कैसे कटिंग करते हैं। हमारे पास ये एक ब्लाउज है, इसी आस्तीन के हिसाब से आज हम लोग आपको कटिंग करके बताएंगे। सबसे पहले इसको नाप लेते हैं, इसकी लंबाई कितनी है आस्तीन की। इसकी लंबाई है पौने तीन इंच और इसका मोहरी है पाँच इंच और इसका आर्म होल है छः इंच। तो इसी आस्तीन के हिसाब से आज हम लोग हम आप लोगों को कटिंग करके बताएंगे। तो सबसे पहले इसको सीधा कर लेते हैं और उसके बाद हमारा जो लंबाई है पौने तीन इंच है आस्तीन का, तो हम इसमें पौन इंच ऐड कर लेंगे। मतलब पौने तीन इंच आस्तीन की लंबाई, इसमें पौन इंच ऐड करेंगे तो कितना होगा, साढ़े तीन इंच। साढ़े तीन इंच पे यहाँ पर निशान लगा लेंगे, यहाँ पर भी साढ़े तीन इंच में। और यहाँ पर हम आस्तीन की लंबाई छोटा है, बहुत छोटा है आस्तीन, इसलिए हम लोग यहाँ पर दो इंच डाउन कर लेंगे। अब यहाँ पर हमारा आर्म होल है छः इंच, तो हम लोग यहाँ पर छः इंच में निशान लगा लेंगे और सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन यहाँ पर भी वैसे करेंगे, छः इंच पे निशान लगा लेंगे और सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। अब इसको ये दोनों लकीर को ऐसे मिला लेंगे, इसको भी मिला लेंगे और यहाँ पर भी एक निशान लगा लेंगे दो इंच पे। अब यहाँ पर हमारा आर्म होल जो है छः इंच है, तो छः का हाफ होता है तीन इंच, यहाँ पर निशान लगा लेंगे और एक यहाँ पर भी निशान लगा लेंगे लंबाई में साढ़े तीन इंच में, और इसको ऐसे मिला लेंगे और इसको थोड़ा सा डाउन करते हुए यहाँ से यहाँ थोड़ा सा डाउन करते हुए ऐसे लकीर खींच लेंगे और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ऐसे सीधी लकीर, और इसको राउंड देते हुए ऐसे कर लेंगे। अब इसको कटिंग कर लेते हैं।
अब यहाँ पर एक साइड को हम लोग डाउन करेंगे, ज़्यादा नहीं करना है, मात्र आधा इंच। ये हमारा एक साइड डाउन हो गया, ये हमारा सामने तरफ रहेगा डाउन साइड। ये हमारा आस्तीन का कटिंग हो गया। इस तरह से अस्तर वाले ब्लाउज का आस्तीन कटिंग करते हैं। अब हम लोग आप लोगों को एक और आस्तीन की कटिंग करके बताएंगे। यहाँ पर मान लिया जाए हम ले लेते हैं आस्तीन की लंबाई जो है, लंबाई ले लेते हैं इसको साढ़े तीन इंच और आर्म होल ले लेते हैं सात इंच और मोहरी ले लेते हैं साढ़े छः इंच। अब ये जो मेजरमेंट है इस हिसाब से हम आपको आस्तीन की कटिंग करके बताएंगे। तो सबसे पहले इसको सीधा कर लेते हैं। तो हमारा जो लंबाई है साढ़े तीन इंच है, तो साढ़े तीन इंच है मतलब दोनों तरफ तीन तीन सूत दबेगा तो पौन इंच हम एक्स्ट्रा यहाँ मार्जिन ले लेते हैं। तो हमारा लंबाई है साढ़े तीन इंच, तो पौन इंच इसमें एक्स्ट्रा लेंगे तो ये होगा सवा चार इंच। सवा चार इंच यहाँ पर भी लगा लेते हैं। अभी दोनों निशान को मिला लेते हैं। अब यहाँ पर हमारा जो आर्म होल है सात इंच है, यहाँ पर सात इंच पे निशान लगा लेते हैं और सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन, या आप एक अगर कपड़ा कम है तो आप एक इंच भी एक्स्ट्रा मार्जिन ले सकते हो, वो आपके ऊपर है कि आप एक्स्ट्रा मार्जिन कितना ले रहे हो। तो हम लोग यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले रहे हैं। यहाँ मोहरी के तरफ भी हम लोग हम आर्म होल सात इंच है तो यहाँ पर भी सात इंच पे निशान लगा लेते हैं और एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। अब इसको मिला लेते हैं, इसको भी यहाँ से मिला लेंगे। अब यहाँ से यहाँ डाउन कितना करते हैं, हमारा लंबाई है साढ़े तीन इंच, तो हम लोग पौन इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिए हैं, तब सवा चार हुआ है। तो हम लोग यहाँ पर सवा दो इंच डाउन कर लेते हैं नीचे, ऊपर से नीचे की तरफ। और यहाँ पर हमारा जो आर्म होल है सात इंच है, तो सात का हाफ करेंगे तो साढ़े तीन इंच यहाँ पर आएगा। यहाँ पर निशान लगा लेते हैं और यहाँ पर थोड़ा सा डाउन करते हुए अंदर की तरफ निशान लगा लेंगे और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक सीधी निशान ये हो गया। अब इसको थोड़ा सा राउंड करते हुए हम कटिंग कर लेंगे। चलिए अब इसका कटिंग कर लेते हैं।
ये हम लोग आस्तीन को कटिंग कर लिए हैं। अब यहाँ पर नीचे की तरफ डाउन करेंगे एक साइड, दोनों साइड नहीं करना है, मात्र एक साइड करना है। ये हम लोग एक साइड डाउन कर लिए हैं। ये डाउन इसलिए करते हैं क्योंकि हमारा ये सामने की तरफ फिट होता है। ये हमारा आस्तीन तैयार हो गया साढ़े तीन इंच लंबाई का।